सरसों का साग का नाम सुनते ही मुंह में आ जाता है पानी। और इस बार पता है पूरा सीजन निकल गया पर मैंने सरसों का साग एक भी बार नहीं बनाया। मैंने यहाँ पे लिया है आधा किलो सरसों का साग और एक पाव पालक। सबसे पहले सरसों के साग को अच्छे से साफ कर लेंगे। इसके बाद पालक को भी अच्छे से साफ कर लूँगी और पानी से 3 से 4 बार अच्छे से धो लेंगे। फिर मैंने एक कढ़ाई में पानी गर्म होने के लिए रख दिया है। अब इसमें मैं डाल दूंगी साग। मैंने यहाँ पे साग को काटा नहीं है क्योंकि मेरा जो तरीका है ना थोड़ा सा अलग है साग बनाने का। यहाँ पर मैं साग को पूरी तरह से बॉईल नहीं करूँगी, बस एक उबाल आने तक बॉईल करूँगी। उसके बाद इसको छान कर इसका सारा पानी निकाल दूंगी। सरसों का साग जो है ना वो थोड़ा कसैला होता है, ऐसा करने से ना इसका जो कसैलापन है वो ख़त्म हो जाएगा। मैं कुकर में बॉईल कर रही हूँ, आप चाहे तो हांडी में भी बॉईल कर सकते हैं। मैंने कुकर में साग डाल दिया है। उसके बाद डाला है लहसुन, टमाटर, हरी मिर्च, नमक, हल्दी और गर्म पानी और थोड़ा सा सरसों का तेल। हल्दी यहाँ पे ऑप्शनल है, आप चाहे तो डालें नहीं तो स्किप कर सकते हैं। और हाँ, नमक भी ध्यान से डालना क्योंकि साग गलने के बाद बहुत कम हो जाती है उसकी क्वांटिटी। अब कुकर का ढक्कन लगाकर 3 से 4 सीटी आने तक बॉईल कर लेंगे। जब तक साग बॉईल होंगे तब तक हम प्याज वगैरह काट लेंगे तड़के के लिए। तो लीजिए हमारा साग बॉईल हो चुका है। तो देखिए आप कितने अच्छे से गल गया है। हांडी में भी बहुत अच्छे से गल जाता है बट थोड़ा सा उसमें टाइम लगता है। अब मैं यहाँ पे एक मथनी लूँगी और उससे अच्छे से मैश करूँगी साग को। आप चाहे तो मिक्सर ग्राइंडर में भी पीस सकते हैं, पर है ना दरदरा पीसना है। तो देखिए कितने अच्छे से मैश हो गया है साग, बहुत अच्छा टेक्सचर है। और अब बारी है साग में आलन लगाने की। तो यहाँ पे मेरे पास मक्के का आटा नहीं है, इसलिए तो 2 चम्मच बेसन को मैंने भून लिया है और उसे पानी में घोलकर फिर डालूंगी, जिससे कि गुठलियाँ ना पड़े साग में। तो अब बारी है साग में तड़का लगाने की। तो मैंने यहाँ पे डाल दिया है 2 चम्मच घी। फिर मैंने इसमें ऐड किया है सूखी लाल मिर्च और उसके बाद लहसुन। लहसुन थोड़ा सा हल्का सुनहरा हो जाएगा, फिर उसमें डाल दूंगी हरी मिर्च और प्याज। तो प्याज को भी हल्का सा सुनहरा करना है। आप यहाँ पे साग में एक बार में भी तड़का लगा सकते हैं या फिर जितना खाना है उतने में तड़का लगाइए गरम गरम। तो मैं तो यहाँ एक बार में ही तड़का लगा रही हूँ। अब डाल दूंगी साग और साग डालकर अच्छे से मिक्स कर लेना है। उसके बाद थोड़ा सा और उबाल देना है साग में और इसका जो कंसिस्टेंसी है थोड़ा थिक रहता है। तो देखिए साग के ऊपर कैसे घी तैर रहा है ना, कितना मस्त लग रहा है। तो लीजिए हमारा साग हो गया है बनके तैयार। अब बारी है सर्व करने की। स्पेशली सरसों के साग के साथ makke ki roti सर्व की जाती है, बट हमारे पास तो नहीं है, इसलिए गेहूं के आटे की रोटी से ही काम चलाना पड़ेगा। इस रोटी से भी खाने में बहुत ही मस्त लग रही है और ऊपर से ये जो बटर है ना इतना मस्त लग रहा है ना खाने में। तो आप लोग भी इस तरह से बनाकर ज़रूर खाइए और अपनी सर्दियों को इंजॉय कीजिए। रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब। बाय।